हेलो फ्रेंड्स, आपका Gita's World में स्वागत है और आज हम बना रहे हैं एकदम अलग फ्लेवर से भरा हुआ एक ही बर्तन में बनने वाला Mexican Rice Mexican Rice और उसके साथ में बनाएंगे सालसा। सालसा बनाने के लिए हमने सबसे पहले सालसा ही बनाना शुरू करूँगी, जिसके लिए मैं लूँगी एक मिक्सर जार। मिक्सर जार में हम एक टमाटर लेंगे, उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। और हाँ, इस आगे बनाने के पहले मैं रिक्वेस्ट कर लूँ सभी से, जो भी देख रहे हैं उन्हें रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट्स करके बताएंगे कैसी लगी। और जो नए लोग हैं subscribe कर देंगे। और यहाँ पर देखिए हमने एक टमाटर लिया है, उसे टुकड़े में काट लिया है और साथ में लेंगे एक प्याज। एक मीडियम साइज़ की प्याज है, उसे हमने छील लिया है, छील कर धो लेंगे और उसे टुकड़े टुकड़े करके हम मिक्सर जार में डाल देंगे। और प्लीज़ जो नए लोग हैं वो प्लीज़ subscribe करते चलें। और ये है लहसुन। लहसुन यहाँ पे हम थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, जैसे कि दस बारह कलियाँ लहसुन की रहेंगी। और हमने एकदम फ्रेश कोरिएंडर लिया है, यानी कि धनिया पत्ती, उसे भी हमने धो लिया है और उसे भी यहाँ पर हम डाल देंगे। अब यहाँ पे हम कुछ चीज़ें स्वाद अनुसार डालेंगे, जैसे कि हम इसमें डालने वाले हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च हमने यहाँ पे तीन चार ली है, आप जो है अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप स्वाद अनुसार डालें। हमने यहाँ जो है वन फोर्थ चम्मच जो है डाला है नमक। और यहाँ पे आप थोड़ा सा नींबू डाल सकते हैं खटास के लिए। और ये देखिए, ये हमारा सालसा बनके तैयार है। और आपको कलर थोड़ा अलग दिख रहा होगा, बहुत बहुत प्यारा कलर आया था। अब हम चलते हैं Mexican Rice बनाने के लिए। इसके लिए हम लेंगे जो है एक कढ़ाई। कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल और गर्म होने के साथ ही, तेल के साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे Butter. क्योंकि Butter लग जाता है कढ़ाई में, इसलिए पहले तेल डाल देंगे। और यहाँ पे लहसुन, लहसुन थोड़ा ज़्यादा यूज़ करेंगे। पहले हमने कम से कम पंद्रह बीस कलियाँ हम लहसुन की ले लिए, उसे बहुत महीन महीन चॉप कर लिया है और उसे हम इसे जो है थोड़ा थोड़ा फ्राई कर लेंगे। एकदम से जला नहीं देंगे, लेकिन हाँ उसे इस तरह से कंटिन्यू हिलाकर पकाते रहेंगे। ये देखिए इस तरह से, और हमारा लहसुन होता रहेगा। और साथ में ये हम देखिए इस तरह से हिलाते रहना है। और हमारी आंच जो है यहाँ पे हाई फ्लेम पे ही रखी है मैंने। और इसे हम देखिए कंटिन्यू हमारा हिलाना बहुत ज़रूरी है, वरना क्योंकि हमें जलाना नहीं है, उसे सिर्फ हल्का सा कलर आ जाए उतना ही हमें करना है। और जब हमारा लहसुन हो जाएगा तब हम यहाँ पे हमने एक बड़ी साइज़ की प्याज ली है, उसे महीन महीन चॉप कर लिया है और वो यहाँ पे हम डाल देंगे। अब हम लहसुन के साथ इस प्याज को भी भूजेंगे और उसे भी हम थोड़ा ट्रांसपेरेंट होने तक भूनने का है।
इस तरह से। और मैक्सिकन जो होते हैं, मैक्सिकन खाने होते हैं, उसमें हमारा इंडियन फ्लेवर ही पूरा होता है, समझ लीजिए। और ये देखिए यहाँ पे जो है ना, और ये प्याज अच्छे से भूजती रहेगी। देखिए इस तरह से हमें भूज लेने का है। और जब हमारा ये हो जाएगा तब हम यहाँ पे डालेंगे टोमेटो प्यूरी। यहाँ पे हमने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, उन्हें मिक्सर जार में पीस लिया है। एकदम फ्रेश प्यूरी लेंगे टमाटर की। और इस तरह से हम अब प्याज, लहसुन और प्याज के बाद अब हमने टमाटर प्यूरी डाला है, उसे भी अच्छे से पीस लेंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे red chilli powder. Red chilli powder डालेंगे और उसे भी हम डालकर अच्छे से भूजेंगे। और रेड चिली पाउडर डालने के बाद अब यहाँ पे हम डालेंगे कोरिएंडर पाउडर डालेंगे, यानी कि धनिया पाउडर, और साथ में हम डालेंगे एक चम्मच भर के jeera powder. Jeera powder डालेंगे। ये देखिए, ये एक चम्मच भर के हमने jeera powder डाला है। और अब हम साथ में डालेंगे चिली फ्लेक्स। हमने पहले रेड चिली पाउडर डाला है, धनिया पाउडर डाला है और jeera powder डाला है और साथ में डालेंगे चिली फ्लेक्स। अब इन सब चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और रेड चिली पाउडर आप कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालें, कलर बहुत अच्छा आएगा। और अब हम डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा ऑरिगेनो। ये जो है एक चम्मच भर के हमने ऑरिगेनो डाला है। और इन सब चीज़ों को डाल के अब अच्छे से हम भूज लेंगे। और यहाँ पे हम दो चम्मच जितना डालेंगे टोमेटो केचप। टोमेटो केचप डालेंगे और इससे स्वाद और फ्लेवर सब कुछ बहुत बढ़िया आएगा। और ये देखिए मसाले हमारे भुज रहे हैं और इस तरह से हम चलाएंगे। और इन सारे चीज़ों की खुशबू बहुत अच्छी आती है। और यहाँ पे हमने ये डाला है हरी मिर्च, हरी मिर्च डाला है। अब इन यहाँ पे हम ये डालेंगे broccoli है। और ये जो broccoli आती है उसके हमने छोटे-छोटे पीस कर लिए हैं, पानी से धो लिए थे अच्छे से साफ़ करके उनके छोटे-छोटे पीस कर लिए हैं। और ये है मकई के दाने, Corn, Corn है। और ये साथ में हमने डाला है baby corn, उनके भी छोटे-छोटे चॉप कर लिया है मैंने। और अब डालेंगे ये है हमारा mushroom. Mushroom को भी हमने छोटा-छोटा अच्छे से साफ़ करके चॉप कर लिया। और ये है गाजर, carrot, इसे भी हमने छोटे-छोटे चॉप किए हैं। और इन सब चीज़ों को डालेंगे। और ये है capsicum, हरी शिमला मिर्च। अब इन चीज़ों को हमने यहाँ पे डाला है broccoli, Corn, मकई के दाने, mushroom और साथ में डाले हैं हमने कश्मीरी मिर्च। इन सब गाजर, इन सभी चीज़ों को डाल के हम अच्छे से भूजेंगे।
और यहाँ ये देखिए, यहाँ पे अभी हमने नमक नहीं डाला था, अब यहाँ पे नमक डाल देंगे। इस तरह से हम नमक डाल लेंगे और इन सभी चीज़ों को हम साथ में भूज लेंगे। एकदम कच्ची है और चावल यहाँ पे जो हम यूज़ करेंगे वो पकाया हुआ चावल रहेगा, इसलिए हम सब्जियों को हल्का सा थोड़ी देर भूज लेंगे। और ये देखिए, यहाँ पे हमने डाला है ब्लैक पेपर पाउडर, जो है काली मिर्च का पाउडर, उसे भी हमने डाला है आधी चम्मच जितना। और देखिए, तीखा जो है थोड़ा ध्यान देकर डालने का, पर ये बहुत अच्छा लगता है। और ये है राजमा। राजमा को हमने भिंगा कर सीटी में लगा दिया है, कुकर में नरम हो गया है, फिर उसे हमने छान लिया है, उसे भी यहाँ पर डाल देंगे। अब राजमा बहुत ज़रूरी है Mexican Rice में, बाकी तो जो सब्जियाँ आपकी हों वो डाल सकते हैं। और साथ में जो राजमा हमने बॉईल किया था वो पानी था, मैंने इसमें डाल दिया। उसके साथ ही इन सब्जियों को अच्छे से भूजेंगे। भूजने के लिए दो तीन मिनट हमने इसे भूज लिया है। एक चूँकि broccoli है और गाजर है, उन्हें ही पकाना है, बाकी सारी चीज़ें तो अच्छी लगेंगी क्रंची क्रंची। बस इतना ही हमें इसे पकाना है। और अब हम क्या करेंगे, हमने चावल जो है अलग से बॉईल करके रखा हुआ था, उसे यहाँ पर मिला देंगे और बहुत सॉफ्ट हाथ से मिलाएंगे ताकि हमारे चावल टूटे नहीं। इस तरह से एकदम हल्के हाथों से, देखिए एकदम स्लो, देखिए मिलाने का तरीका देखिए, बस इसी तरह हमें सारा मिक्स करने का है। और बस इसी तरह हिलाते रहेंगे और ढेर सारा coriander leaves डालेंगे, धनिया के पत्तियाँ, फ्रेश धनिया के पत्तियाँ काट कर इस पर छिड़क दीजिए। और ये हमारा Mexican Rice बनकर तैयार है। बहुत जल्दी बन जाता है, एक ही बर्तन में बन जाता है। गर्मी में बनाइए और ये चटपट बनकर ये तैयार होने वाली रेसिपी है। और इस धनिया को डालने के बाद उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, जिसे हमारी रेसिपी अच्छी लग रही हो वो लाइक करे, कमेंट्स करे और जो है नए नए लोग हों उसे subscribe करें और जो है शेयर करना ना भूलें। और ये देखिए ऊपर से फिर से हम थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे और अब इसे हम सर्व कर लेंगे। सर्व करने के लिए हम इसके जो है साथ में आप सालसा दीजिए, नाचोस दीजिए। वाओ, लुक्स यमी, स्वाद यमी, वाओ।